हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Diler Purvanchal. आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में पूर्व विधायक अनुग्रह नारायण सिंह के बारे में आप सभी को बताएंगे। 6 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को अनुग्रह नारायण सिंह का जन्म हुआ। उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद ज़िले में उनका जन्म हुआ। इनके पिता का नाम स्वर्गीय शीतला बकत सिंह है। अनुग्रह नारायण सिंह मूल रूप से उत्तर प्रदेश प्रतापगढ़ ज़िले के रहने वाले हैं। अनुग्रह नारायण सिंह ने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से पढ़ाई किया है। उन्होंने बीए और एलएलबी की पढ़ाई की है। शुरुआत से ही छात्र राजनीति में उनकी रुचि थी, जिसके चलते अनुग्रह नारायण सिंह इलाहाबाद विश्वविद्यालय के अध्यक्ष चुने गए। उन्नीस सौ पचासी में चौधरी चरण सिंह की पार्टी लोक दल से अनुग्रह नारायण सिंह इलाहाबाद शहर की उत्तरी सीट से पहली बार विधायक चुने गए। इसके बाद उन्नीस सौ नवासी में जनता दल से वो दूसरी बार विधायक बनकर विधानसभा पहुंचे। इसी तरह अनुग्रह नारायण सिंह राजनीति में आगे बढ़ते चले गए और उन्होंने फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। 2007 यूपी विधानसभा चुनाव में अनुग्रह नारायण सिंह ने कांग्रेस का हाथ थाम लिया और 2007 में वह तीसरी बार इलाहाबाद शहर की उत्तरी सीट से विधायक बने। अनुग्रह नारायण सिंह चौथी बार 2012 में सपा के लहर में विधायक बने। अनुग्रह नारायण सिंह कांग्रेस के संगठन में विभिन्न पदों पर भी रह चुके हैं। 2017 यूपी विधानसभा चुनाव में अनुग्रह नारायण सिंह एक बार फिर चुनाव मैदान में उतरे, लेकिन इस बार उनको चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। पूर्व विधायक अनुग्रह नारायण सिंह राहुल गांधी के बेहद करीबी माने जाते हैं। पूर्व विधायक अनुग्रह नारायण सिंह असलहों के काफ़ी शौकीन हैं। इलाहाबाद के और लोकप्रिय नेताओं में गिने जाते हैं और ज़िले में इनकी अच्छी पकड़ है। तो ये रहे दोस्तों पूर्व विधायक अनुग्रह नारायण सिंह। अगर आप लोगों को इनके बारे में ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।